हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू बेसिक आप सिविल इंजिनिंग बाई वीडी यूटूब चनल, आज के लास में हम देखेंगे कि वन क्यूबिक मीटर मोटार में सिमेंट और सेंड की कितनी आवशकता होती है, कितनी मातरा में सिमेंट और सेंड उसमें जरूवत पड़ते हैं, उसका कैल्गूलेशन आज करेंगे हम, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि स्टेंडर साइज और ब्रिक क्या होता है, 19 इंटू 9 इंटू 9 सेंटी मीटर, ठीक है, मोटार थिक आपका होता है, 10 अमेम एक्वल टू 1 सेंटी मीटर, ठीक, तो यह 1 सेंटी मीटर हो गया, तो आ आपका क्या जाएगा, 20 इंटू 20 इंटू 10 सेंटी मीटर, आपका ब्रिक साइज हो गया, 20 इंटू 20 इंटू 10 सेंटी मीटर, यह आपका मोटार थिकनेस के साथ, मोटार थिकनेस के साथ, आपका साइज ही हो गया, 20 इंटू 20 इंटू 10 सेंटी मीटर, तो वाल्यूम आप वन 002.000 टीक के वाल्यम ओफ ऐन वाम आप या गरिक पाय। वाल्यम आप मोटर वॉल्यम मोटर वाल्यम आप अगर आपका और वाल्यम आप डीक गलून नीकालेंगे 0.1910 009109 और 0.09 तो वाल्यम माट ब्रीक विधर का तो मुटर तो वॉल्यूम ओफ वन मीटर क्यों यह हो गया आपका वन अपाउन जीरो पॉइंट जीरो जीरो टू जो आप उदर निकाले थे वॉल्यूम ओफ ब्रिक्स बित मोटार तो यह आपका 500 नॉस नंबर ऑफ ब्रिक्स आ गया आपका 500 ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है वॉ ब्रिक्स के लिए आपको कितना मतल्क यह लगेगा वॉल्यूम रहेगा आपका 0.7695 नाइंट वॉल्यूमोगाः ठीक है यहापका भॉर्यूम हो गया तो आपको क्या करना है वॉल्यूम मोटार वन cables तो आपको वन में माइनस यह आपका ब्रिक का वॉल्यूम है इस कि मैनस 0.7695 माइनस करेंगे तो आपका जो वाल्यूम आएगा 1 माइनस जैसे एक्जामपल के लिए आप जैसे मालो यह पूरा 1 मीटर की हुए इसमें जो आपका साइड है 0.7695 ब्रिक्स का है तो बाकी जो बचेगा वो आपका मोटार का हो जाएगा तो मोटार का हो जाएगा तो यह आपका जो आगया है यह हमेशा वाल्यूम वेट वाल्यूम है यह वाल्यूम वेट में निकलता है क्योंकि हो सिमेंट मोटार मसाला रहता है इसलिए वो वेट में वाल्यूम निकलता है उसके बाद आप क्या करेंगे इसमें IS code के हिसाब से wet volume को अगर आपने dry volume में change करने के लिए उसको 30% increase कर देते है in case of dry volume अगर dry volume है dry volume में change करना है आपको तो इसको increase कर देंगे 33% तो increase के case में क्या होता है 133 upon 100 तो यह हो जाएगा आपका 1.33 ठीक है 1.33 से आप multiply कर देंगे तो यह आएगा 0.306 meter क्यों यह आपका आगया dry volume dry volume का dry volume क्या आगया आपका 0.306 meter क्यों अब आपको क्या करना है आपको cement और sand की quantity आपको निकालना है तो आपको उसके लिए सबसे पहले उसका formula देख लेंगे इससे पहले हम निकाल लिए है volume of volume of dry condition अभी निकाल लिए हम लोग 0.306 meter की हो गया ठीक है अपन जो ratio लेते है motor में 1 by 6 इसमें 1 होता है आपका cement और 6 होता है sand ठीक है इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है formula में सबसे पहले आपको volume ले ले लेना है और इसका cement क्या है cement 1 है तो आपको 1 1 से multiply कर देना है और 6 1 प्लस 6 7 आपको 7 से divide कर देना है तो इस cement का volume आजाएगा 0.043 meter q ठीक है इसमें इसी प्रकार सेट करेंगे सेंड के लिए उसी प्रकार करेंगे तो volume of motor in dry condition हो गया 306 into इसमें हो जाएगा आप सेंड का जो proportion है 6 है 6 upon 7 6 प्लस 7 ये 7 हो जाएगा तो इसका volume of send आजाएगा 0.262 meter q ठीक है इसमें cement का dry density of cement क्या होता है 1440 और इसमें dry density of send होता है 1450 तो आपको simply ये करना है कि इस volume में इसमें आपको multiply कर देंगे तो ये kg में आजाएगा ये इसको आप इसमें multiply करेंगे तो ये kg में आएगा kg per meter q तो meter q cut जाएगा आपका ये आजाएगा आपका kg में तो ये आपका आगया cement का 61.92 kg आपको cement required होंगे उसके बाद आपको dry density of sand इसमें आप multiply कर देंगे तो आपको 379.9 kg आपका ये send required है send इतने क्या आवशकता होगी आपको अब इसको देखना है कि इसको आपन bag में change करने के लिए क्या करेंगे one bag of cement होता है आपका 50 bag तो number of bag क्या हो जाएगा number of bag हो जाएगा 61.92 को 50 से अगर divide कर देंगे तो आपका number of bricks निकल जाएगा तो 62 upon 50 होगा 1.2 bags तो आपका 1 by 2 bags का required होगा उसी प्रकार इसको 1 kg में है इसको अगर cubic feet में change करने के लिए अपन 35.3147 से multiply कर देंगे तो आपका ये cubic feet में आ जाएगा 1,3,4,1,6,0,0,5 cubic feet ये आपका cubic feet में आ गया अपको cubic feet में change करने के लिए आपको 35.3147 से multiply करना पड़ता है तो उस प्रकार ये आपका cement के कितनी जरूत पड़ेगी और आपको sand के कितनी जरूत पड़ेगी ये ऐसे करके आप निकाल सकते हैं किसी भी area के लिए आप जैसे हमने 1 meter के लिए निकाला है 1 meter के लिए cement और sand के कितनी आउशकता होगी उसको देखे हैं इसमें आप बढ़ा भी सकते हैं इसमें अपने हिसाब से आप जितने भी लिए हमने निकाला है इसे आप वाल्यूम को बढ़ा कर इसमें बढ़ा कर भी निकाल सकते हैं आपको cement और sand के कितनी मातरा के आउशकता होगी इसमें आप निकाल सकते हैं इसी प्रकार सबसे पहले आपको सबसे पहले आपको वाल्यूम ऑफ इस्टेंडर साइज और ब्रिक ले लेना है 19 x 19 x 9 cm जैसे का आप देख रहे हैं लेकिन मोटार थिकने सोता है आपका 10 mm वन सेंटीमेटर तो वन सेंटीमेटर तीनों में एट हो जाएगा तो वन सेंटीमेटर हो गया 20 cm x 20 x 10 x 10 हो जाएगा 9 x 9 cm हो गया और आपका मोटार रेशियो आप लेते हैं मोटार के लिए 1 रेशियो 6 लेते हैं तो उसमें 1 प्रपोर्शन आपका सिमेंट होता है 1 प्रपोर्शन आपका सेंड होता है तो वाल्यूम और सिवह जाएगा जिडी फाइव वाल्युम अफ वन प्रप विडींड हो गया और उसी पर का वाल्यूम और यह मोटार हो गया वीठाउट भी ञाएगा आपका जिरू पांट जिरू वान फॉन avaтор हो जाएगा आपका 0.001 फाइव मतलब यह वाल्यूम कवरड़ वाइज एक प्रिक्स का आपको पता है कि 0.001539 विधाउट मोटर आपका साइज होता है ठीक है इसको अगर आपन 500 से मल्टिप्लाई कर देंगे तो यह पूरा अगर इसको माइनस कर देंगे तो आपका यह आजाएगा वेट वाल्यूम को आपको चेंज करना है ड्राइ वॉल्यूम में तो 33% IS code के इसाब से इसको increase कर देंगे तो 33% 1.33% हो जाएगा आपका तो यह हो जाएगा वॉल्यूम आपका 0.306 meter क्यों ठीक है 0.36 meter क्यों हो गया उसके बाद आपको क्या करना है इसमें सिमेंट और सेंड की कितनी quantity की आउशकता होगी उसको निकाल लेंगे तो इसको निकालने के लिए जैसे आपको यह पता है कि इसका वॉल्यूम ड्राइ वॉल्यूम 0.306 meter क्यों आ गया जिसमें सेंड और सिमेंट और सेंड का रेशियो पता है तो अपने को इसका कितनी सिमेंट की जरूत पड़ी की उसको देख लेंगे सबसे पहले आपको 0.306 वॉल्यूम में सिमेंट के रेशियो से इसको मल्टिप्लाइ कर देंगे तो 0.043 meter क्यों आ जाएगा उसी परकार सेंड में आपन इसको 6 अपन 7 कर देंगे इसको सिम्पले से साथ मल्टिप्लाइ कर देंगे तो ये डारेट केजी में आ जाएगा 61.92 केजी इथर आ जाएगा आपका सेंड के लिए 379 केजी ठीक है इसको आपन बैग में चेंज करना है तो वन बैग आपन 50 केजी होता है तो नमबर और बैक्स क्या हो जाएगा इसमें आप मल्टि डिवाइट कर देंगे तो आपका 1.2 बैक्स का रिक्वाइड आपको सिमेंट होगी और उसी परकार ये आपका केजी में आगे इसको आप क्यूबिक फिट में चेंज करेंगे तो आपका आ जाएगा 13416.05 क्यूबिक फिट इस तरह आप किसी भी एरिया के मतलब कितने सिमेंट और सेंड की मोटार के लिए कितने सिमेंट और सेंड की आवशक्ता पड़ीगी आप निगाल सकते हैं वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कुछ डाउट हो तो कमेंट करके बताएं और चैनल के नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू पर वाचिंग